नहीं, ऐसे देखिए गीता, नहीं, ऐसे देखिए गीता जी, ऐसे नहीं, ये धमकी देने की आवश्यकता नहीं है।
बंदा बना दूंगी आपको, बंदा बना दूंगी आपको, बंदा बना दूंगी मैं। अध्यक्ष महोदय, अध्यक्ष महोदय, अध्यक्ष महोदय, या तो इस बात का प्रूफ दें, नहीं तो खड़े होकर सदन में माफी मांगे। इस तरह का इतना बड़ा एलिगेशन, इनके विधानसभा उचाना क्षेत्र के गांव में बच्चियों के साथ यौन शोषण हो जाता है, उनको बचाव करने की बजाय इतनी घिनौनी स्टेटमेंट। मैं डिप्टी चीफ मिनिस्टर को चेतावनी देना चाहती हूं, कोरी मुझे दलित मत लगा लेना आप, बंदा बना दूंगी आपको, बंदा बना दूंगी मैं।
नहीं, ऐसे देखिए गीता जी, ऐसे नहीं, ये धमकी देने की आवश्यकता नहीं है।
अध्यक्ष महोदय, अध्यक्ष महोदय,
अध्यक्ष महोदय, माननीय
धमकी
अध्यक्ष महोदय,
सदस्य ने
देने की आवश्यकता नहीं है।
मेरी भावनाओं को ठेस
जो
और
पहुंची है।
शब्दावली का इस्तेमाल किया है ये आपको जरूर
मर्यादा जो है, शब्दों की मर्यादा बनी रहे, मेरा
अध्यक्ष
देखनी
आपसे निवेदन है।
महोदय, इन्होंने
पड़ेगी।
नहीं इस पर
कैसे स्टेटमेंट?
और दूसरी चीज,
नहीं, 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 ऐसे यहाँ
अध्यक्ष महोदय, I need your
ना तो मैंने सदन के
सदन के अंदर
protection,
बाहर ये
नहीं, इस
I need your protection.
बात कही।
प्रकार से प्रोटेक्शन नहीं मिल सकती कि आप धमकी दे करके सदन के अंदर धमकी दे रहे हैं आप तो सर हम नहीं, ये बर्दाश्त नहीं।
तो फिर अध्यक्ष महोदय, सदन के बाहर मीडिया में स्टेटमेंट दी गई है,
नहीं, नहीं, ये ठीक है, जो कार्रवाई करनी है आप करिए, अगर उसके ऊपर जो कार्रवाई करनी है करिए, लेकिन आप उसके अंदर
तो आपकी मीडिया में अध्यक्ष
अध्यक्ष
यहाँ सदन के अंदर धमकी नहीं दे सकते।
महोदय, अध्यक्ष महोदय,
महोदय, मैं सदन
हाँ जी,
मीडिया में ये स्टेटमेंट चल रही है,
के संज्ञान में लाना चाहता हूं कि मेरे द्वारा इस सदन में ये स्टेटमेंट दी गई है, सदन के बाहर नहीं दी गई। ये साथी ऊपर बैठे हैं, इनने कुछ चलाया हो तो मुझे पता नहीं। जब आप खड़े होकर ये विषय बता रहे थे कि वो मास्टर प्रिंसिपल जिसने ऐसी घिनौनी हरकत उचाना में करी, मैंने खड़ा होकर बोला ये इस अध्यापक का, प्रिंसिपल का पहला वाक्य नहीं है।
आप फिर इसका खंडन कर दें, आप इस चीज का खंडन कर दें। ये
2005 की गवर्नमेंट के अंदर उस समय भी इस पे उस समय के एसडीएम ने एफआईआर कराई थी, जो कांग्रेस के शासन में विड्रॉ हुई।
नहीं, अगर आपने ये
2011 में इसी प्रिंसिपल के खिलाफ मखंड गांव की पंचायत ने डीडीआर कटाई, आपके घर झज्जर में पंचायत हुई, डीडीआर कैंसिल हुई, एफआईआर तक नहीं हुई।
सवाल पैदा नहीं होता। अध्यक्ष महोदय, अध्यक्ष महोदय, अध्यक्ष महोदय, मैं दावे के साथ कह सकती हूं, इतनी घिनौनी हरकत और स्टेटमेंट डिप्टी चीफ मिनिस्टर दे सकते हैं, इतनी घिनौनी हरकत, इतनी घिनौनी हरकत गीता भुक्कल कभी नहीं कर सकती।
और ये चाहते हैं फैक्चुअल एविडेंस, तो मैं थाने से जो फाइल रिकॉर्ड्स हैं वो इस सदन में मंडे को दे दूंगा। मगर माननीय सदस्य ये बात कहे कि मैं किस पास से आती हूँ, मुझे लगता है ये इनकी मानसिकता हो सकती है, हमारी नहीं है।
अध्यक्ष महोदय, ज्यादा ऐसा, अध्यक्ष महोदय
ये शिक्षा मंत्री होते हुए इसी प्रिंसिपल को सेफगार्ड करती थी उस समय, इनने निरंतर उसको उचाना पोस्टेड रखा 10 साल के कांग्रेस के शासन में।
नहीं, अध्यक्ष महोदय मुझे नाम तक नहीं पता, मुझे अध्यक्ष महोदय, मैं आप अध्यक्ष महोदय,
अब मैं इससे ज्यादा बड़ी बात क्या बोलूंगा इस सदन में।
ये देखिए,
मैं आपको उस समय के हिंदुस्तान टाइम्स की कटिंग भी दूंगा, मैं उस समय के हिंदुस्तान टाइम्स और आज तक की रिपोर्टिंग भी दूंगा कि कैसे इनकी सरकार ने इसी प्रिंसिपल को बताने का काम किया है।
अध्यक्ष महोदय, जस्ट अध्यक्ष महोदय, मैंने जस्ट अभी अध्यक्ष महोदय, अध्यक्ष आप झूठ मत बोलें। अध्यक्ष महोदय, मेरा आपसे
अध्यक्ष महोदय,
मैं
अनुरोध है,
इनकी
समझता हूं
अध्यक्ष महोदय, मेरा आपसे अनुरोध है, अभी मैंने केवल और केवल नाम उनका सर्च भी मैंने 10 जगह फोन करके केवल और केवल नाम जानने का प्रयास किया कि कौन प्रिंसिपल है।
मानसिकता हो सकती है बच्चियों के खिलाफ अत्याचार करने वाले को बचाने के लिए। जैसे एजुकेशन मिनिस्टर ने कहा हमने टर्मिनेट किया, इनने तो सेफ गार्ड किया है।
मैं कसम खाकर कहती हूं, मैं कसम खाकर कहती हूं, ना मैंने किसी का बचाव किया, ना मैं उस व्यक्ति को जानती, लेकिन आप मामला ये ठंडा नहीं होने देंगे। अध्यक्ष महोदय, डिप्टी चीफ मिनिस्टर, ऐसे बच्चियों के साथ अपराध हुआ और आप उनको बचाने का काम करते हैं, आपको शर्म आनी चाहिए।
अध्यक्ष महोदय, मैंने बचाया कब है?
How you have taken my name, how you have taken my name.
हमने तो उसके खिलाफ Action किया, सलाखों के पीछे
चलिए,
अध्यक्ष महोदय,
बैठ भेजा, टर्मिनेट किया।
आपने
मान्य सदस्य तो उस समय मंत्री थी जिनने डीडीआर कटी हुई को कैंसिल करवाया कि एफआईआर ना हो।
नहीं, प्रोटेक्शन तो मिलेगी तो वहीं खड़े होकर मिलेगी, यहां नहीं मिलेगी।
इससे गंभीर चीज क्या होगी कांग्रेस की?
आप वहां खड़े हो जाइए, आप अपनी सीट पर जाइए, सीट पर जाइए।
इससे गंभीरता क्या कांग्रेसी ले सकते हैं कि उनकी सरकार में कैसे ऐसे घिनौने आदमी को बचाव करके छोड़ा गया, वहीं पोस्ट किया गया उसके साथ एडजॉइनिंग स्कूल में। मैं चाहूंगा कि एजुकेशन डिपार्टमेंट इस प्रिंसिपल की इतिहास में जब से भर्ती हुआ रिकॉर्ड सदन में पेश करे।
अध्यक्ष महोदय, अध्यक्ष महोदय, देश के प्रधानमंत्री को चिट्ठी लिखी गई है, देश के राष्ट्रपति को चिट्ठी लिखी गई, हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री को चिट्ठी लिखी गई।
आप कंवरपाल जी, मंडे तक इसकी पोस्टिंग कहां कहां हुई टर्मिनेशन से पहले, इसका रिकॉर्ड उठाइए। किस किस की केयर ऑफ में इसका ट्रांसफर नोट लगाया गया, इसकी डिटेल सदन में रखिए, पता चलेगा कि कैसे आदमियों को सेफगार्ड आपने किया है।
उन बच्चियों को न्याय देने की बजाय उनके साथ जो यौन शोषण हुआ है, कैथल में हुआ है, आप, मैं दुष्यंत चौटाला जी आपको बताना चाहती हूं, आप मुझे प्रूफ दें। अध्यक्ष महोदय, मैं सदन नहीं चलने दूंगी।
नहीं, वो तो देखिए, कोई अगर
अध्यक्ष महोदय, मैं सदन नहीं चलने दूंगी।
कोई नहीं, देखिए ऐसा है, सदन ऐसे आप नहीं रोक सकते।
एक बेटी के ऊपर,
जो ये जो धमकी से बात करते हैं ना, ये धमकी देने की आवश्यकता नहीं है।
अध्यक्ष महोदय, मैं भी एक बेटी हूं, मुझ पर, मैं ऐसे व्यक्ति को, अध्यक्ष महोदय, मैं धमकी नहीं दे रही हूं।
सदन के लिए आपसे नहीं, इस पूरे सदन के 90 के 90 सदस्य सदन के सदस्य हैं और आप अकेले सदन को नहीं रोक सकते।
मैं अध्यक्ष महोदय, मैं अध्यक्ष महोदय,
लेकिन आपने जो बात रखी है उसकी कहीं ना कहीं जानकारी, क्योंकि आदरणीय जो उप मुख्यमंत्री हैं उन्होंने उसको दोबारा रिपीट किया है। उन्होंने कहा कि जो मैंने कहा है वो सही कहा है, सही कहा है।
नहीं, आप बताएं कैसे कहा है, आप प्रूफ लाएं इस बात का।
और उन्होंने कहा है, और इसमें मैं कहूंगा चाहूंगा कि ये जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है, इस एजुकेशन डिपार्टमेंट इसकी इंक्वायरी करके अगले उसके अंदर सेशन के अंदर इसको रखे, क्या क्या वास्तव में क्या है।
मैं नहीं,
हाँ जी,
ठीक है जी,
देखिए अध्यक्ष महोदय, अध्यक्ष महोदय, इस तरह की घिनौनी हरकत ना मैं कर सकती हूं, ना किसी को प्रोटेक्शन दे सकती हूं।
हाँ जी, नहीं
मैं आपको एफिडेविट देने के लिए तैयार हूं। इस तरह से नाम लेना, बचाव करना, मुझे शर्म आती है कि जहां बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का आप नारा देते हैं, आप इस तरह की स्टेटमेंट दे रहे हैं। How you have taken my name, आप बताएं, प्रूफ दें।
देखिए
अध्यक्ष महोदय, मेरा आपसे करबद्ध प्रार्थना है, मुझे जैसे ही पता चला,
ऐसा है कि इसको हमने कॉल अटेंशन लिया हुआ, 19 तारीख को कॉल अटेंशन के ऊपर ये विषय है, उसके अंदर हम डिस्कस करेंगे इसके अंदर।
नहीं अध्यक्ष महोदय,
लेकिन जो आपने बात कही है, मुकदमा दर्ज किसके खिलाफ होगा?
अध्यक्ष महोदय,
कर दिया जी, जेल में है वो, किसकी जांच कर रहे हो?
नहीं, आप ये बताओ, ये अध्यक्ष
सरकार ने टर्मिनेट कर दिया
नहीं,
महोदय,
उसको,
आज तक देखिए ये मामला जो उन्होंने बात कही है, जो देखिए
नहीं अध्यक्ष महोदय, मेरी आपसे
हम टर्मिनेट ही
ऐसे नहीं,
प्रार्थना है, अध्यक्ष महोदय, मेरी आपसे प्रार्थना है, डिप्टी चीफ मिनिस्टर, इस तरह से उन्होंने he has taken my name, how he has taken my name.
कर सकाना कर दिया, बाकी कोर्ट ने उसको अंदर कर दिया।
देखिए, कोई उनके पास
मैं आपको कसम खा के कह सकती हूं, मैं आपको कह रही हूं अध्यक्ष महोदय, मैं चुनी हुई विधायक हूं, 4 बार की मैं विधायक हूं, मैं गलत स्टेटमेंट सर मैं बर्दाश्त नहीं करूंगी।
ऐसा है, देखिए तथ्य जो है अभी देखिए वो भी चुने हुए हैं, आप भी चुनी हुई हैं। मतलब नहीं, गलत स्टेटमेंट आपको लगता है गलत है, वो कह रहे हैं ठीक है, इसका निर्णय कौन करेगा?
आप बताएं अध्यक्ष
निर्णय तो कोई ना कोई इसको।
महोदय, बार बार इस तरह।
आदरणीय अध्यक्ष महोदय, मामला थोड़ा सा सीरियस जरूर है कि जब पर्सनल किसी मेंबर के खिलाफ एलिगेशन रखते हैं, और मैं डिप्टी चीफ मिनिस्टर से ये कहूँगा कि जो आपने तथ्य कहे हैं उस तथ्य का कोई ना कोई सत्यता कहीं ना कहीं होनी चाहिए। सबसे बड़ी बात है कि आपने कहा कि 2005 के अंदर एफआईआर दर्ज हुई, हो सकता है डीडीआर है, उस डीडीआर कैंसिलेशन में आप कह रहे हैं गीता जी ने उस डीडीआर को कैंसिल करा दिया। अब how she is instrumental, how she is instrumental to cancel a DDR?
मैं आपको बत्रा ji 11 और 5 दोनों वाक्य बता रहा हूं जो कांग्रेस के शासन में हुए।
Police का काम है। नहीं जी, चलो मान लिया, मान लिया, मान लिया।
और अगर आपको चाहिए मैं आपको तीनों आर्टिकल हिंदुस्तान टाइम्स के छपे हुए भेज देता हूं।
एक मिनट, एक मिनट, गीता जी, गीता जी, गीता जी, ये जोश में बोल रही है ना आप, एक मिनट।
आप क्या करेंगे जब अगर ये प्रूव हो गया कि इनने
दूसरा
अध्यक्ष महोदय,
एज एजुकेशन मिनिस्टर उसको विड्रॉ किया?
दूसरा डिप्टी चीफ मिनिस्टर साहब, एक मिनट, एक मिनट सर।
एक मिनट बत्रा जी,
दूसरा आपका ये कहना कि एक व्यक्ति के,
अध्यक्ष महोदय,
बत्रा जी एक मिनट।
एक मिनट सर, एक मिनट, चलो आप बोलो
बत्रा जी एक मिनट, आपके टाइम में 2 बार डीडीआर होगी, लगभग लगभग आप भी मान ही रहे कि शायद होगी हो, आपने मानी, चलो ये कह दिया कि होगी हो, तो आपने क्या करा, डीडीआर कैंसिल करी। हमने क्या करा कि हमने उसको टर्मिनेट कर दिया। मतलब उसके बाद तुम हमारे पर प्रश्न उठा रहे, जिन्हें टर्मिनेट कर दिया उन पर आप प्रश्न उठा रहे, जिन्हें कैंसिल करा उन उठाओ ना।
बात, एक मिनट, एक मिनट।
हमने उसको टर्मिनेट कर दिया और अंदर ठोक दिया और आज जेल में है वो।
आदरणीय स्पीकर साहब, झगड़ा सिर्फ इस बात का है कि गीता जी ने ये कहा कि मेरे घर में कोई मीटिंग नहीं हुई, और वो वहां तक अपने एंगर को एक्सप्रेस कर रही हैं कि मैं कसम उठाती हूं। इस बात का एविडेंस क्या डिप्टी चीफ मिनिस्टर के पास है कि ये मीटिंग वहां हुई थी? इस बात की सत्यता के बारे में आप बताओ। जब ये आपके सामने ही खड़े हो रहे हैं कि मेरे घर में मीटिंग नहीं हुई है, तो इस टॉपिक में चलो आपने भी कह दिया, इन्होंने अपना एंकर कर दिया, ये इंक्वायरियां ये वो ये तो वो बातें हैं, ये कुछ है, पर ऐसी बातें
नहीं, कोई ना कोई तो तथ्य जानने की, तथ्य तो जानने पड़ेंगे ना, क्या
बत्रा जी,
एलिगेशन नहीं
तथ्य?
अगर उस समय के ग्राम पंचायत के इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव जो इनके घर गया वो ये कह दे कि हम गए थे, एजुकेशन मिनिस्टर बैठी थी, फैसला हुआ था, तो फिर आप और गीता जी क्या करोगे, ये भी सदन को बता दो।
लगाने चाहिए, एलिगेशन ऐसे नहीं लगाने चाहिए। अगेन ये तो हियर से दूसरे आदमी की बात की हुई है, उसने कहा, सरपंच ने कहा, पंच ने कहा। आपका बयान में क्या आप उसके प्रत्यक्षदर्शी थे? क्या उस बयान में कहीं राइटिंग में बयान है, कहीं राइटिंग में कोई नोटिंग लिखी हुई है? तब तो आप बात कहो, आप ऐसे बात कहो वो गलत बात है।
देखो ये जो विषय है मेरा, एक मिनट जरा आप बैठिए।
ये विषय जो है बहुत गंभीर विषय है। हमने इसी विषय के ऊपर 19 तारीख को कॉल अटेंशन मोशन जो है वो एडमिट किया है। उस समय तक मैं चाहूंगा कि कोई भी जो जानकारी है वो सदन के सामने आ जानी चाहिए और 19 तारीख को हम इसके ऊपर क्या करेंगे, क्या इसकी कोई इंक्वायरी की आवश्यकता है या नहीं है।
कमेटी गठित कर दो चाहे आप जी, कि जो इस बात की जांच करेगी क्या उसके खिलाफ इस प्रकार की कोई दर्द हुई थी और किसके उसके कहने से कैंसिल हुई हुआ।
हाँ हाँ, वो क्या हवा कैसे कैंसिल?
आखिर उस टाइम सरकार के बिना तो कैंसिल नहीं हो सकती जी, सरकार का किसी का ना किसी का तो आशीर्वाद रहा होगा तभी कैंसिल हुई होगी, ऐसे तो कैंसिल नहीं होगी वो।
मेरा पॉइंट ऑफ ऑर्डर है अध्यक्ष जी, मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ।
नहीं, वो ठीक है।
तो रिकॉर्ड की बात है, कमेटी गठित कर दो जी और वो जांच कर देगी, क्या बात थी जी।
2005 में मैं कलायत से विधायक थी, 2005 में मैं मंत्री नहीं थी, मैं कलायत से विधायक थी। 2011 में मैं झज्जर से, 2009 में मैं विधायक बनी, मैं मंत्री बनी। मैं आपको अगर ये झूठा पाया गया, अध्यक्ष जी मेरी आपसे अनुरोध है, इस तरह से एलिगेशन, मैंने बहुत साफ सुथरी राजनीति की है, मैं आपसे डरने और दबने वाली नहीं हूं।
नहीं, उसके लिए अगर
सच्चा पाया नहीं। How you have made the statement on the floor of the house, how you have given the statement on the floor of the like this, why you are protecting the wrong people?
नहीं, देखिए Geeta ji, एक मिनट जी, अब ये इसको खत्म करिए। और मैं
देखिए अध्यक्ष जी,
अध्यक्ष महोदय, I would like the member to clarify who is protecting the culprit.
समझता हूं कि कोई एक inquiry committee बना करके
you why you have taken my name? How you are not at all in the Vidhansabha on that day.
We have put him behind bars, we have
You are
terminated him, we are against that person.
not at all a member of the Vidhansabha at that time.
She has favored that person not once, multiple times. आप कह रहे हो कि we are favoring, we are not, madam.
You are not the member of the Vidhan. Just listen to me. You are not the member of the Vidhansabha at that time when I was minister. I know I can't do these type of things. आप जो साजिश करना चाहते हैं, बोलना चाहते हैं, मैं आपको कहना चाहती हूं, इस तरह की खतरनाक स्टेटमेंट जो दी गई है ऐसे ऐसे लोगों को बचाव करने के लिए, ये खड़े होके तो आपने नहीं कहा, नहीं आपने ये तो खड़े
सिर्फ बचाव कहाँ गया,
महोदय, माननीय सदस्य
होकर कहा नहीं,
बचाव कहाँ कर दिया इसने?
बताए तो सही, बचाव कौन कर रहा है?
आप बार बार गलत बयानी कर रहे हैं, कोई बचाव नहीं करया,
नहीं, आपने खड़े
हम तो कह रहे हैं
आपने सजा
होकर ये तो कहा नहीं
बचाव करने
दी, बचाव आपने
कि
वाले आप
करा,
इस तरह की हरकतें नहीं होगी।
थे,
बचाव करने वाली पार्टी पहली साइड में,
बचाव तो आपने किया है।
आपने, आप ये क्या कर रहे हैं, ये क्या है, ये
बचाव करने वाली पार्टी आपकी साइड में,
एक मिनट
क्या है?
कौन बचाव कर रहा है?
जी आपकी साइड में बचाव करने वाली,
मंत्री
क्लैरिफाई, बचाव
ऐसा है,
आपने किया बचाव, आपने
कौन कर रहा है?
ऐसा है।
हमने टर्मिनेट
सजा देने का काम
It was this incident
किया, एफआईआर करी, सरकार ने जेल में भेजा उसको, बचाव किसने किया?
occurs in your Vidhansabha. You are the local MLA, you are the deputy chief minister.
अध्यक्ष महोदय, अध्यक्ष Geeta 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 ji, अध्यक्ष महोदय, अध्यक्ष महोदय, अध्यक्ष महोदय, अध्यक्ष महोदय, मेरा एक सुझाव है।
तभी एक मिनट गीता जी प्लीज।
ये विषय इस प्रकार से जो एक दूसरे के ऊपर छीटाकसी और ये सारी टिप्पणी अच्छी नहीं है, सदन के मर्यादाओं में भी ठीक नहीं है। हमको वास्तव में ये 2005 का विषय या 2011 का विषय या 2023 का विषय, वास्तव में पर्टिकुलर किसी एक ही अध्यापक के खिलाफ ही सारी चीजें जा रही हैं। उस समय क्या हुआ, 11 में क्या हुआ, आज क्या हुआ, तो मैं तो ऐसा सुझाव देता हूं, चाहे तो किसी सीनियर पुलिस अधिकारी के, क्योंकि पुलिस के पास सारे विषय हैं, या किसी एजुकेशन विभाग के,
नहीं, फिर ये आरोप लगेगा कि पुलिस इनकी है और इन्होंने पुलिस को कह करके इंक्वायरी जो कंप्लीट नहीं हुई।
तो फिर इन बाहर से भी करना है तो कोई ऐसे योग्य व्यक्ति जो तीनों घटनाओं को,
कोई या तो एजुकेशन डिपार्टमेंट का,
नहीं, विधानसभा नहीं खोज कर सकती, विधानसभा खोज नहीं कर पाएगी इसकी, विधानसभा में तो रिपोर्ट आएगी उसको। नहीं, प्रश्न ये है, ये डॉक्यूमेंटेशन का विषय है, ये डॉक्यूमेंटेशन का विषय है, फाइलों में भी होगा, फाइलों में से, हाँ, तो जो भी कुछ करना है
हाँ नहीं, निश्चित तौर पर वहां के थाने के अंदर या जो भी एफआईआर हुई है नहीं हुई है वो सारा तो विषय होगा।
हाँ, तो फिर शिक्षा मंत्री जी या तो देखें तीनों समय का, उस समय का देखें, अब का देखें और बाद का देखें कि उसका रिकॉर्ड में आखिर किसने उनको डीडीआर को कैंसिल कराने में भूमिका किसकी रही, उसको री दोबारा से उसके खिलाफ एक्शन नहीं लिया जाए, इसमें भूमिका किसकी रही, अब 2023 में क्या किया गया, इसमें किसकी क्या भूमिका रही, सारा नेतृत्व करके आ जाएगा सामने, सब आ जाएगा।
हाँ
हरासमेंट के केसेस हुए।
इसमें लंबा सुनो सुनो गीता जी, एक मिनट बैठो, चलो गीता जी बैठो।
नहीं नहीं नहीं, अभी
और स्पीकर सर, इसमें कोई लंबी चौड़ी प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम एक है, इस आदमी को जो प्रिंसिपल है टर्मिनेट हुआ है, जिसने भी उसकी मदद करने में एक बहन जी सुनो ना, उसकी मदद करने में उसका गीता जी का रोल क्या है, क्या हुआ नहीं हुआ, डीडीआर हुई नहीं, वो कंसर्न नहीं है। गीता जी पर जो इल्जाम लगाया है उसका गीता जी के घर पे मीटिंग हुई, गीता जी ने कहा असिस्ट किया, इसकी इंक्वायरी हो।
उसकी जांच कौन करे उसकी, तो ये जांच डीजीपी को दे दें,
यदि इन्होंने गलत किया है तो ये जिम्मेवार है।
नहीं तो जांच किससे करवाएं?
यदि गलत स्टेटमेंट दी गई है हाउस में तो वो उनके खिलाफ कार्रवाई हो, सीधा सा हिसाब है, इसमें तो हिसाब ही नहीं।
हाँ जी, सीबीआई का तो बहुत लंबा मामला है। हाँ जी,
स्पीकर साहब, विधानसभा का आपस का मामला है। विधानसभा में एलिगेशन लगा, दूसरे एलिगेशन, विधानसभा से बाहर ये बात नहीं जानी चाहिए कि कोई और ऑफिसर करेगा। जो भी अगर विधानसभा की आपने है तो आप डिसाइड कर लिया, आप अपनी वन मैन कमेटी आपका बनाते हैं, आप फैसला करते हैं और बोलो बात खत्म हो गई।
नहीं नहीं, वन मैन कमेटी नहीं बनाएंगे
फिर विधानसभा तक ही रहने दो ना। आप बाहर के आदमी को क्या मतलब पुलिस वाली रिपोर्ट देंगे, उसमें वो तो जो सरकार कहेगी वो रिपोर्ट दे देगा और वो गीता के खिलाफ रिपोर्ट दे देगा।
हम तो पहले ही कह रहा हूं कि आपने तो यही बात में भी यही एलिगेशन आना है।
बात थोड़ा है कोई ऐसी बात थोड़ा कि दूसरा वाला ऑफिसर तो रिपोर्ट दे देगा गीता जी के खिलाफ, ऐसे थोड़ा होता है।
The House, I need your protection in this regard. When a wrong statement has been made on the floor of the House, I need your protection when all the matters of sexual harassment are happening in the state of Haryana.
This is wrong और right, ये तो आप
आप बचाने की बजाय सबको इसका दूध और दूध का पानी होना चाहिए कि आप इस पे ये कहते हैं कि जो इतने सारे मामले आए हैं उन पर सरकार जो है संज्ञान लेगी, बेटियों को सुरक्षित वातावरण देगी।
नहीं नहीं सर, आप ये विषय को डाइवर्ट क्यों कर रहे हो?
आप इस
विषय को डाइवर्ट क्या कर रहे हो आप?
पे जांच, आप इस पे जांच करवाइए, आप इस पे जांच बताइए।
हाँ, इसे जांच कराइए, बताइए आप। ये
हाँ बिल्कुल जांच करवाओ। आपके इतनी लड़कियों के साथ इतना बड़ा अन्याय हो गया और आपको पता तक
देखिए,
आप इसकी जांच कराइएगा कि 2011 में जब डीडीआर कटी उसका ट्रांसफर हुआ और कैसे एक महीने के अंदर अंदर सेम स्कूल के पड़ोस के गांव में आकर पोस्ट हुआ।
नहीं चला।
ये तो सारी चीजें जो है,
ये सारी चीजों की जांच होनी चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा कि विषय कहां पंचायत हुई, मैं कहता हूं पोस्टिंग किसने दी, ट्रांसफर क्यों रुके, ये सारी चीजों की जांच इस इंक्वायरी में होनी चाहिए।
नहीं बिल्कुल ठीक। देखिए, मुझे लगता कमेटी बना दें और शिक्षा मंत्री जी की अध्यक्षता में बनाए कमेटी। एक मेंबर कांग्रेस से, हाँ जी, हाँ अभी जी,
ये इशू सुबह भी आया था। ये इशू जो है महिलाओं का है, बेटियों का है, जिसको लेकर के सरकार कहती कि हम बहुत सीरियस हैं। एक एलिगेशन लगा कि 2005 में डीडीआर काटी गई, फिर वो विड्रा हुई। ये मुख्यमंत्री महोदय समझने की जरूरत है कि एक अध्यापक के खिलाफ डीडीआर 2005 में कटी और फिर उसको विड्रा किया गया सरकार की तरफ से। जांच इस बात की भी होनी चाहिए कि वो विड्रा क्यों कराई गई। उसके बाद अगली जो बात इसमें आई है कि गीता भुक्कल के घर पे बैठक हुई, पंचायत हुई, और उस 2011 में उस पंचायत के अंदर फिर उस अध्यापक को बचाने की बात कही गई सरकार की तरफ से। आज भी उसको बचाने का काम हो रहा है। एक मिनट सुन लो आप ये कहते हो कि हमने उसको टर्मिनेट कर दिया था। बात टर्मिनेशन की नहीं है, बात लड़कियों के शोषण की है। उसके खिलाफ टर्मिनेशन के अलावा और आपने क्या कार्रवाई करी?
वो अरेस्ट हुआ है, वो क्या
उसके बाद उसको अरेस्ट किया कि नहीं किया? उसको अरेस्ट किया कि नहीं किया? उसके खिलाफ किन धाराओं के तहत मुकदमे दर्ज किया आपने? जहां इस सरकार ने उसको बचाया वहां आप भी उसको बचाने में लगे हुए हो। इसलिए इसकी जांच जो है, सुनो एक मिनट मंत्री जी, आपने खुद
इनकी कोई बचाने में लग रहा, हम जो कर सकते हैं कर सकते हैं। सजा देने का काम कोर्ट का है, वो देगी, हम टर्मिनेट कर सका वो कर दिया।
एक मिनट, नहीं, आपने किन धाराओं के तहत केस दर्ज कराया उसके खिलाफ? पुलिस ने उसको अरेस्ट किया कि नहीं किया? पुलिस ने उसको रिमांड पे लिया कि नहीं लिया? पुलिस ने उससे क्या पूछताछ करी? ये सारी चीजें आनी चाहिए।
महोदय, रिमांड पर तब लिया जाता है जब किसी बात की इन्वेस्टिगेशन बाकी हो। जब एक तथ्य सामने आ गए कि वो एक कल्प्रिट दोषी ठहरा दिया गया और उसमें उसको टर्मिनेट कर दिया और उसको आज भी जेल के अंदर है, तो इसके बाद फिर उसकी इन्वेस्टिगेशन और बाकी सारी चीजें, इससे बड़ी कोई सजा आप सुझा सकते हो तो हमें बता दो जो हमारे दायरे में है।
क्या उसने जमानत कराई है?
अब उसको अंदर डाल दिया, बाकी जो धाराएं हैं उसका इन्वेस्टिगेशन कोर्ट ये सारा कुछ काम करेगा, वो सारे वकीलों का, कोर्ट का, जजेस का काम वो सब करेंगे, हम इससे ज्यादा कुछ नहीं कर सकते।
इस सारे मामले की जांच जो है, इस सारे मामले की जांच जो आप ना जहां पुलिस से कराने की बात करते हो, इसकी जुडिशियल जांच कराओ ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। आप इसकी जुडिशियल जांच करवा लो ना, है? जो इशू अभी यहाँ पे आप डिस्कस कर रहे थे, इस सारे मामले की 2005 से लेकर के अब तक की जुडिशियल जांच होनी चाहिए।
नहीं नहीं, ये गीता जी आप विषय से क्यों भटक रहे हैं? विषय को भटकाना चाहते हैं आप? नहीं नहीं, और क्या है ये जो विषय के ऊपर चर्चा हो रही है, आप करना क्या है, किससे इंक्वायरी करानी है ये?
और उसका ध्यान भटकाने की बजाय इसकी जांच होनी चाहिए, इसकी जांच कराओ।
अध्यक्ष महोदय, मैं माननीय मुख्यमंत्री जी से अनुरोध करता हूं, जैसे माननीय सदस्य ने कहा है जांच कराओ, हाईकोर्ट के किसी सीटिंग जज से इस पूरे वाक्य की, इस ऐसे व्यक्ति के नेचर के अंदर अगर ये चीज रही है तो सख्त से सख्त कार्रवाई हो, किसी हाईकोर्ट के सिटिंग जज से पूरी की न्यायिक जांच
ठीक है, ठीक है, बिल्कुल ठीक, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। सिटिंग जज से हम यहां से लिख करके जो
से स्वयं ये बात कही जा रही है कि इसकी जांच होनी चाहिए, तो जांच होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए?
बिल्कुल होगी।
तो फिर इसकी जांच सारा सदन, ये सारे मेंबर चाहते हो नहीं चाहते हो इसकी जांच?
इन्हें तो कह रहे हैं, हम भी तो कह रहे हैं कि सदन जांच होनी चाहिए।
चाहते हो ना सारे के सारे? पूरा सदन चाहता है कि इस मामले की जांच होनी चाहिए, 2005 से लेकर के अब तक होनी चाहिए।
तो ये तय हुआ कि इस मामले की जांच, जो आरोप प्रत्यारोप लगे हैं, जो फैक्ट्स आपके पास है या उनके पास है, कि 2005 से लेकर के क्या उस जो अध्यापक था उसकी क्या क्या व्यवहार रहा है, किस किस प्रकार से उसको टर्मिनेट किया गया या सस्पेंड किया गया है, या किस प्रकार से दोबारा उसकी नियुक्ति हुई है, ये सारी चीजों की जांच हम जो हाई कोर्ट के सिटिंग जज के लिए हम रिक्वेस्ट करेंगे कि हाई कोर्ट के जज से इसकी जांच कराएं।
आप, मैं फिर कह रही हूं, आप मुझे केवल दलित विधायक मत समझ लेना।
देखिए, ये जो आपकी जो भाषा है, ये भाषा ठीक नहीं है।
मैं आपको फिर बता रही हूं कितनी अध्यक्ष
ये दलित नॉन दलित का सवाल नहीं है। किस तरफ ले जा रहे हैं आप? आप इससे बांटना चाहते हैं इसको?
महोदय ठीक है, आप जांच करवा रहे हैं, इन्होंने अपनी सारी चीजों का ध्यान, आप
नहीं, बिल्कुल नहीं मैं मानता। अब जब एक चीज तय हो गई जो सिटिंग जज है हाई कोर्ट के, वो इंक्वायरी करेंगे।
अच्छी बात है सर, नहीं ठीक है आप कह रहे हैं, लेकिन ध्यान को भटकाने के लिए केवल ये कहने के लिए कि सरकार के समय में इतने मामले हो गए, नाम लिया जा रहा है, ऊपर से हंस रहे हैं, इतनी इतनी बेटियों के साथ अपराध हुआ है।
कराओ। माननीय सदस्य ने अभी बात कही कि मुझे एक समाज का विधायक ना समझा जाए। मुझे लगता है कि जो ईश्वर सिंह जी मेंबर भी रहे, चेयरमैन भी रहे SC/ST commission के, क्या कभी किसी सदन में एक इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव के आने के बाद उसका वर्ग या उसकी कास्ट या उसका जेंडर इश्यू रहता है?
ऐसा नहीं, ऐसा एक किसी के जाति को लेकर के या वर्ग को लेकर के ऐसी टिप्पणी करना ठीक नहीं है। यहाँ सभी सदस्य बराबर हैं, जो भी माननीय सदस्य है सदन के अंदर सभी बराबर हैं।
मुझे लगता है हम 90 के 90 इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव है, चाहे वो पुरुष हो महिला हो, कभी भी ये भेदभाव नहीं देखा जाता उस जाति से आता है, उसका सेक्स क्या है।
किसी को किसी के
मुझे नहीं लगता कि हम यहाँ इन चीजों की सोच रखते हैं।
नहीं नहीं।
हमारी सबकी सोच एक ही है कि ये प्रदेश आगे बढ़े। अगर आपकी सोच इसी चीज पे सीमित हो जाती है तो आपकी हो सकती है, हमारी नहीं।